Hello everyone, welcome back to Target for IQ. आज की क्लास में हम अरेस्ट वारंट से पढ़ेंगे जो कि सेक्शन 72 से स्टार्ट होता है। सेक्शन 72 डील करता है फॉर्म ऑफ वारंट, मतलब आप अगर वारंट इशू कर रहे हैं तो वो किस तरीके का होगा और उसका ड्यूरेशन क्या होगा, यानी हम वारंट को कब तक एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो सेक्शन 72 में लिखा है every warrant of arrest issued by the court under this Sanhita shall be in writing, यानी कि अगर हम अरेस्ट वारंट इशू कर रहे हैं तो वो लिखित में होनी चाहिए, shall be in writing, signed by the presiding officer of such court and shall bear the seal of the court. ठीक, तो तीन बातों का ध्यान रखना है, वारंट हमारा रिटर्न में होना चाहिए और जो उस court का जज है, प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, उसके सिग्नेचर होने चाहिए और court की सील होनी चाहिए। सेकंड में लिखा है every such warrant shall remain in force until it is cancelled by the court which issued it और under until it is executed. यानी कि क्लॉज सेकंड बात करता है कि जो हमने अरेस्ट वारंट इशू किया था वो कब तक ड्यूरेशन में रहेगा, उसका टाइम पीरियड कितना है। तो जब एक बार court इशू कर देती है अरेस्ट वारंट तो वो टाइम यानी कि उसका पीरियड कंटिन्यू रहेगा जब तक कि जिस court ने उसको इशू किया है वो खुद ही उसको कैंसिल ना कर दे या जो वारंट इशू हुआ है उसके बिहाफ पर हम किसी पर्सन को अरेस्ट ना कर लें, राइट। तो ये इसका ड्यूरेशन रहता है। पहला ड्यूरेशन कि जब तक court कैंसिल ना कर दे, एंड सेकंड ड्यूरेशन जब तक जिस पर्सन के खिलाफ हमने अरेस्ट वारंट इशू किए हैं वो अरेस्ट ना हो जाए। सेक्शन 73 डी डील करता है power to direct security to be taken, यानी कि सेक्शन 73 को प्रीलिम्स में पूछा जाता है बेलेबल वारंट कहाँ इशू होता है, तो section 73 is talk about bailable warrant, याद रखना। क्लॉज 1 बोलता है any court issuing a warrant for the arrest of any person may in its discretion direct by endorsement on the warrant that if such person executes a bail bond, यानी कि जो court बेल इशू करेगी वो बेल आ, जो court अरेस्ट वारंट इशू करेगी वो वारंट पे लिख देगी कि अगर जिस पर्सन के खिलाफ हमने अरेस्ट वारंट इशू किए हैं अगर वो सफिशिएंट सिक्योरिटी दे देता है, यानी कि बेल बॉन्ड एग्जीक्यूट करेगा और साथ ही साथ एक सिक्योरिटी देगा कि आप इस इस तारीख को court में उपस्थित होंगे। अगर पर्सन एग्जीक्यूट कर देता है यानी कि बेल बॉन्ड भी साइन कर देगा और सिक्योरिटी भी दे देगा तो पुलिस उसको अरेस्ट नहीं करेगी। ये बात करता है क्लॉज 1। क्लॉज 2 में लिखा है दी एंडोर्समेंट, यानी कि जो court एंडोर्स करती है ये लिखती है कि हमें सिक्योरिटी चाहिए, श्योरिटीज चाहिए, तो उसमें एंडोर्समेंट में क्या क्या लिखा होगा। पहला पॉइंट है नंबर ऑफ श्योरिटीज, यानी कि हमें कितने श्योरिटीज चाहिए। श्योरिटीज कौन, जो आपके बिहाफ पे गारंटी ले रहे हैं कि अगर ये नहीं आएगा तो हम इसको लेकर आएँगे, ठीक। तो ऐसे कितने व्यक्ति चाहिए, तो यहाँ पे लिखा number of sureties. Second, the amount in which they and person for whose arrest the warrant issued are to be respectively bound, यानी कि अमाउंट बात करता है कि अगर आप नहीं आओगे तो इतना अमाउंट हम आप पे फाइन लगा देंगे, तो वो अमाउंट भी आपको एंडोर्समेंट में मेंशन करना पड़ेगा। थर्ड बात करता है time at which he is to attend before the court, यानी कि आपको किस समय court में उपस्थित होना है वो भी वारंट के पीछे आपको एंडोर्समेंट में लिखना पड़ेगा। थर्ड बोलता है whenever security is taken under this section the officer to whom warrant is directed shall forward the bond to the court, यानी कि अगर पुलिस ऑफिसर जिस पर्सन के खिलाफ अरेस्ट वारंट इशू हुआ है उसके पास जाता है, कहता है कि या तो आप अरेस्ट हो जाओ या court ने जो जो एंडोर्समेंट में लिखा है वो हमें दे दो। तो अगर वो व्यक्ति एंडोर्समेंट में जो जो लिखा है यानी कि श्योरिटीज दे देता है, अमाउंट दे देता है और टाइम कह देगा कि मैं इस टाइम court में आ जाऊंगा, तो पुलिस ऑफिसर उसको अरेस्ट नहीं करेगा और उस बेल बॉन्ड को court के सामने प्रेजेंट कर देगा कि साहब आपने जो अरेस्ट वारंट मुझे दिया था वो पर्सन ने एंडोर्समेंट को फुलफिल कर दिया है और बेल बॉन्ड साइन कर दिया, ये बेल बॉन्ड ये रहा। ठीक, सेक्शन 74 बात करता है वारंट टू हुम डायरेक्टेड, यानी कि जो court ने वारंट इशू किया है अरेस्ट वारंट, अब वो अरेस्ट वारंट किसको देगा जिससे कि वो एग्जीक्यूट हो जाए, यानी किस अथॉरिटी के पास वो अरेस्ट वारंट जाएगा। तो क्लॉज वन बात करता है warrant of arrest shall ordinarily be directed to one or more police officer, यानी कि जो court ने वारंट इशू किया है वो वारंट जनरली पुलिस ऑफिसर्स के पास जाता है, यानी कि पहली अथॉरिटी कौन है जो एग्जीक्यूट कर सकती है, police police officers. But the court issuing such a warrant may if its immediate execution is necessary. But अगर कोई ऐसी सिचुएशन आ गई कि उसका वारंट का एग्जीक्यूशन होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है और हमारे पास पुलिस ऑफिसर अवेलेबल नहीं है, तो उस कंडीशन में हम किसी और व्यक्ति को या एक से ज्यादा व्यक्ति को हम वारंट दे सकते हैं कि आप जाके उसको एग्जीक्यूट करिए। ठीक, पहली कंडीशन तो पुलिस ऑफिसर ही करते हैं जनरली, बट अगर पुलिस ऑफिसर नहीं है और एग्जीक्यूशन वारंट का होना बहुत जर, ज्यादा जरूरी है, तो उस कंडीशन में हम किसी भी व्यक्ति को, या तो एक हो या एक से ज्यादा व्यक्ति को हम दे सकते हैं कि आप जाइए court इस अरेस्ट वारंट को एग्जीक्यूट करिए। When warrant is directed to more officers और पर्संस, यहाँ पे यही लिखा है कि जब एक से ज्यादा पुलिस ऑफिसर या एक से ज्यादा व्यक्तियों को हम वारंट देते हैं कि आप जाके एग्जीक्यूट करिए, तो उस कंडीशन में वो वारंट या तो सारे या उनमें से कोई एक व्यक्ति भी एग्जीक्यूट करे तो माना जाएगा कि अरेस्ट वारंट एग्जीक्यूट हो चुका है। 75 बात करता है warrant may be directed to any person. ठीक, सीजेएम और मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास में direct a warrant to any person within his local jurisdiction for the arrest of escaped convict. देखिए ये वाला जो सेक्शन 75 है ना, ये स्पेशल कंडीशन में बात करता है कि अगर कोई व्यक्ति एस्केप्ड कन्विक्ट है, यानी कि आप हमारी कस्टडी में थे, कन्विक्ट पर्सन थे और आप भाग गए, पहली। दूसरा, उस व्यक्ति के अगेंस्ट जो प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है, court ने उसको प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर बता रखा है, घोषित कर रखा है, दूसरा व्यक्ति वो। और तीसरा वो जिसने कोई नॉन बेलेबल ऑफेंस किया है और वो अपनी अरेस्ट को, अरेस्ट से बचने के लिए भाग रहा है।
तो हमें 75 याद करने के लिए तीन कंडीशंस याद रखनी है। पहला, एस्केप्ड कन्विक्ट हो, दूसरा या तो नॉन बेलेबल उसने कमिट किया है और वो अरेस्ट के, के अरेस्ट ना हो जाए, वो पुलिस से भाग रहा है, और तीसरा है प्रोक्लेम्ड कन्विक्ट। अगर ये तीन सिचुएशन अराइज होती है तो court अगर चाहती है, मजिस्ट्रेट अगर चाहे तो किसी व्यक्ति को भी दे सकते हैं, जरूरी नहीं है कि पुलिस ऑफिसर को दें। सपोज एक व्यक्ति है, उसने कोई ऐसा इन तीनों कंडीशन में किसी एक कंडीशन में फुल आ रहा है, ठीक, और वो अपने घर जाएगा। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, अपने घर जाएंगे, रिश्तेदार जाएंगे, तो मजिस्ट्रेट अगर चाहे तो उस रिश्तेदार को दे सकता है अरेस्ट वारंट कि अगर वो व्यक्ति आपके पास आएगा तो आपको उस व्यक्ति को अरेस्ट करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू सेक्शन 75। ठीक, अब बात आती है कि वो मजिस्ट्रेट कौन है जो ये सेक्शन 75 में ये ये वाला राइट एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो याद रखना सीजेएम और अपना जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास। ये प्रीलिम्स में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि सीजेएम दे सकता है या जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास दे सकता है या दोनों दे सकते हैं या last option court of session. तो याद रखना या तो सीजेएम भी दे सकते हैं या जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास दे सकते हैं अरेस्ट वारंट उस व्यक्ति को जिसके उस व्यक्ति को जिसके पास ये जो तीन कैटेगरीज थी उनमें से वो उसके पास आएगा। ठीक, सेकंड बोलता है such person shall acknowledge in writing, यानी कि जिस व्यक्ति को अरेस्ट वारंट दिया गया है वो एक्नॉलेज करेगा कि हाँ मुझे अरेस्ट वारंट मिल गया है, और जब वो अरेस्ट कर लेगा उस व्यक्ति को तो पुलिस ऑफिसर को सौंप देगा। तो यहाँ पे क्या लिखा है, such person shall acknowledge in writing the receipt of the warrant, यानी कि मुझे जो court से जो वारंट इशू हुआ था वो मुझे मिल गया है, एंड शैल एग्जीक्यूट इट, और मैं उसको एग्जीक्यूट कर दूंगा अगर जिस व्यक्ति के खिलाफ वो वारंट इशू हुआ था वो अगर मेरे लैंड पर या मेरी प्रॉपर्टी में एंटर करेगा या वहां पे उपस्थित होगा तो मैं उसको अरेस्ट करके court पुलिस ऑफिसर को सौंप दूंगा। ये हमारा सेकंड क्लॉज बात करता है। थर्ड करता है when person against whom such warrant is issued is arrested, अगर वो व्यक्ति अरेस्ट हो गया जिसके खिलाफ अरेस्ट वारंट इशू हुए थे तो he shall made over it to the with the warrant to the nearest police officer. यानी कि इसको थोड़ा ऐसे समझते हैं कि ए नाम का व्यक्ति है, सपोज करो ये फादर है किसके, एक्यूज्ड के, और बी हमारा हो गया एक्यूज्ड। ठीक, तो फर्स्ट क्लॉज के अकॉर्डिंग या तो अगर सीजीएम चाहे या जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास चाहे, किसको समन वारंट इशू करेंगे, ए को।
कि आपका अगर बेटा आपके घर में आएगा तो आपको अरेस्ट करना पड़ेगा। क्लॉज वन ये बोलता है, ठीक। क्लॉज टू क्या बोलता है? क्लॉज टू बोलता है कि जब वो वारंट ए को मिल गया, यानी पुलिस ऑफिसर जाएंगे ए को वारंट दे देंगे कि court ने आपको वारंट दिया है कि आपको अपने बेटे को अरेस्ट करना है, तो ए क्या करेगा? ए एक्नॉलेज करेगा इन राइटिंग कि वो लिखित में लिखेगा कि हाँ मुझे वारंट मिल चुका है और अगर वो व्यक्ति आएगा मेरे लैंड पर या मेरी अदर प्रॉपर्टी पे तो मैं उसको अरेस्ट कर लूंगा। और तीसरा क्लॉज क्या बोलता है कि जब ए अपने बेटे को अरेस्ट कर लेगा तो ए क्या करेगा, वारंट जो इशू हुआ था और अपने बेटे को पुलिस ऑफिसर को सौंप देगा। ये हमारा सेक्शन 75 बोलता है, ठीक। सेक्शन 76 बात करता है warrant directed to police officer. A warrant directed to any police officer may also be executed by other police officer. यानी कि अगर किसी ए नाम के पुलिस ऑफिसर को वारंट दिया गया है कि आप जाइए वारंट एग्जीक्यूट करिए, बट ए ऑलरेडी किसी और दूसरे केस में इंडल्ज है या बिजी है, तो अगर ए चाहे तो बी नाम का जो पुलिस ऑफिसर है उसको ये वारंट दे देगा और कहेगा कि आप मेरे बिहाफ पे जाके इस वारंट को एग्जीक्यूट कर दो, ठीक। तो सेक्शन 76 इस बारे में बात करता है। 77 बोलता है notification of substance of warrant, यानी कि जो पुलिस ऑफिसर वारंट लेके गया है किसी पर्सन को अरेस्ट करने, तो वो बताएगा कि आपने ऑफेंस किया है और हम आपको गिरफ्तार करने आए हैं। और अगर वो व्यक्ति कहे कि आप किस बिहाफ पे मुझे गिरफ्तार करने आए हैं, तो पुलिस ऑफिसर उसको वारंट दिखा देंगे कि ये लीजिए वारंट, पढ़ लीजिए कि आपने क्या अपराध किया है। तो ये सेक्शन 77 नोटिफिकेशन की ही बात करता है, ठीक। 78 बात करता है person arrested to be brought before court without delay, यानी कि जब पुलिस ऑफिसर किसी व्यक्ति को अरेस्ट में अरेस्ट कर लेती है तो उसको विदाउट डिले मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस करना होता है। तो 78 में लिखा है पुलिस ऑफिसर और other person executing a warrant of arrest shall without unnecessary delay bring the person before the court before which he is required to produce such person, यानी कि हम उसको court के सामने उपस्थित कर देंगे without any delay, right. Provided में लिखा है कि 24 घंटे के अंदर अंदर करना है, यानी जिस टाइम से आपने उसको अरेस्ट किया है अगले 24 घंटे के अंदर आपको पुलिस court के सामने उसको उपस्थित करना है, ये सेक्शन 78 बोलता है। 77 बात करता है where warrant may be executed, कि आप अरेस्ट वारंट को कहां एग्जीक्यूट कर सकते हो, तो at any place in India, India के किसी भी प्लेस में जाकर आप अरेस्ट वारंट को एग्जीक्यूट कर सकते हो। यानी अगर अपराधी कहीं भी छुपा है, अपराध किया उसने उत्तर प्रदेश में, छुप के जाके राजस्थान में, तो उत्तर प्रदेश की पुलिस राजस्थान में जाके उसको अरेस्ट करके यूपी में ला सकती है। ये 79 बात करता है। अब सेक्शन 80 बात करता है warrant forwarded for execution outside jurisdiction, यानी कि अपराध किया उसने उत्तर प्रदेश में और अब अरेस्ट वारंट एग्जीक्यूट होना है राजस्थान में, बट इसका प्रोसीजर है, ऐसे नहीं जाके पुलिस सीधा जाके अरेस्ट कर लेगी, नहीं। ये तो बताया है 79 में कि हम कर सकते हैं, बट उसका प्रोसीजर क्या है वो बताया है 80 में। ठीक, तो क्या लिखा है, when a warrant is to be executed outside the local jurisdiction of the court issuing it, यानी जिस court ने अरेस्ट वारंट को इशू किया है अगर वो चाहे कि उसका जो वारंट है वो आउटसाइड इट्स जुरिस्डिक्शन एग्जीक्यूट हो, ठीक, तो वो क्या करेगी, सच court में instead of directing the warrant to the police officer within its jurisdiction, यानी कि अगर वो court चाहे तो अपनी ही जुरिस्डिक्शन में जो पुलिस ऑफिसर है उनको ना देने की बजाय फॉरवर्ड करेगी, या तो बाय बाय पोस्ट, भाई पोस्ट कर देगा, या किसी और माध्यम से एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट यानी ईएम को, या डिस्ट्रिक्ट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जिसे डीएसपी बोलते हैं, या commissioner of police within the local limits of the jurisdiction it is to be executed. यानी कि जो व्यक्ति यूपी से अपराध करके राजस्थान भागा है तो राजस्थान का जो डीएसपी होगा या कमिश्नर ऑफ पुलिस या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, उनको बाय पोस्ट या किसी और माध्यम से अपना जो वारंट इशू किया है वो भेज देंगे। ठीक, अब ये क्या करेंगे तीनों ऑफिसर्स, अगर तीनों में से किसी एक को भेजा तो वो उस वारंट पे अपने सिग्नेचर कर देंगे और वो वारंट फिर एग्जीक्यूट हो सकता है। ठीक, बी में लिखा है the court issuing a warrant under subsection 1 shall forward along with the warrant the substance of the information against the person to be arrested together with such document. देखो अरेस्ट वारंट ऐसे नहीं कि एकदम एफआईआर हुआ और अरेस्ट वारंट इशू हो गए, ठीक, अपनी जो पुलिस ऑफिसर है वो अपनी डॉक्यूमेंट्स भी लगाएगी, रिपोर्ट भी लगाएगी, तो ये जो जितने भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स है ना court वो सब भी डीएसपी, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट या कमिश्नर को वो डॉक्यूमेंट्स भी भेजेंगे। क्यों, उसका क्या पर्पस है? उसका पर्पस है कि अगर जब वो व्यक्ति राजस्थान से अगर अरेस्ट हो गया और वो बेल दे सकता है तो court उस उन डॉक्यूमेंट्स को देखेगी और अगर उन्हें लगता है कि हाँ इसको हम बेल दे सकते हैं तो वो बेल दे देंगे। ठीक, क्लॉज 2 का ये जो क्लॉज 2 में जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये एक नॉन बेलेबल ऑफेंस को ऑफेंस में बेल देने के लिए यूज किया जाता है, जिसको हम आगे पढ़ेंगे। सेक्शन 81 बात करता है warrant directed to police officer for execution. यहाँ पे तो अभी हमने बात की थी कि जब court वारंट इशू करती है तो क्या प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा। अब यहाँ पे भी क्या बात करते हैं, यहाँ पे बात करें उसको एग्जीक्यूट कैसे करेंगे। ठीक, तो लिखा है when warrant directed to police officer is to be executed beyond the local jurisdiction of the court issuing the same, he shall ordinarily take it for endorsement either to executive magistrate, police officer not below the rank of officer in charge of police station within the local limits of whose jurisdiction the warrant is to be executed.
हमने 80 में पढ़ा था कि जिस court ने अरेस्ट वारंट इशू किए हैं वो पुलिस ऑफिसर्स को ना देकर डीएसपी, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट या कमिश्नर को देता है। बट 81 में लिखा है कि मजिस्ट्रेट यानी जिस court ने अरेस्ट वारंट इशू किए हैं वो पुलिस ऑफिसर को दे देते हैं। तो यानी court के पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो वह पुलिस ऑफिसर को दे दे कि जाके आप अरेस्ट करिए, या फिर अगर वो आउटसाइड द जुरिस्डिक्शन है तो वो वहां के जुरिस्डिक्शन के डीएसपी, कमिश्नर या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को अरेस्ट वारंट दे सकते हैं। तो 80 में तो हमने वही पढ़ लिया। अब एटी, सेवेंटी नाइन, सॉरी, 80 में, 81 बात करते हैं पुलिस ऑफिसर को दे दिया, तो उस कंडीशन में क्या होगा, वो जो पुलिस ऑफिसर है जिसको अरेस्ट वारंट दिया गया है वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट या को, एसएचओ जिसे हम officer in charge of police station बोलते हैं, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट या officer in charge of police station, वो उस वारंट को इन दो व्यक्तियों के पास, इन दो ऑफिसर के पास लेके जाएगा। किस लिए? जिससे कि वो उस पर एंडोर्समेंट कर दें कि हाँ हमें ये मिल गया है और आप अब उस व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं। ठीक, सेकंड बोलता है सच मजिस्ट्रेट और police officer shall endorse his name. ये जो मजिस्ट्रेट्स हैं वो उस एंडोर्समेंट में क्या लिखेंगे, अपना नाम लिखेंगे। And such endorsement shall be sufficient authority. जब अपना नाम लिख देंगे, साइन कर देंगे, तो ये खाली एक सफिशिएंट अथॉरिटी होगा, यानी कि इतना ही सफिशिएंट होगा एग्जीक्यूट करने के लिए। ठीक, आप किसी और जुरिस्डिक्शन में जाके किसी व्यक्ति को अरेस्ट करो तो उसके लिए परमिशन चाहिए होती है, तो वो परमिशन कौन देगा, या तो ऑफिसर इंचार्ज देगा या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट देगा। कैसे देगा, वारंट पे अपने साइन कर देगा, अपना नाम लिख देगा, ठीक, और उतना ही सफिशिएंट होगा कि आप जाके दूसरी जुरिस्डिक्शन में, दूसरी स्टेट में अरेस्ट कर सकते हैं। राइट। थर्ड क्लॉज बोलता है whenever there is a reason to believe that the delay occasioned by obtaining the endorsement. ये बात करता है कि अगर जिस पुलिस ऑफिसर को वारंट दिया गया है कि आप जाके एग्जीक्यूट करिए और उसे ये लगता है कि अगर हम एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट या officer in charge of police station के पास जाएंगे, वो फिर एंडोर्समेंट करेंगे, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम हमारा खर्च हो जाएगा और इतना टाइम खर्च हो जाएगा कि जिस व्यक्ति को हम अरेस्ट करने जा रहे हैं वो वहां से भाग सकता है। तो अगर ऐसा लगता है पुलिस ऑफिसर को, तो वो विदाउट टेकिंग एंडोर्समेंट वो जाके डायरेक्टली उस व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं in the interest of justice. ठीक, 82 बात करता है procedure of arrest against whom warrant is to be executed. एक मिनट, ये, ये वाला पढ़ा दिया था 82। 83 बात करता है procedure by magistrate before whom such person arrested. हमने उस व्यक्ति को अरेस्ट कर लिया दूसरे जुरिस्डिक्शन में जाके, यानी कि ऑफेंस यूपी में किया, पकड़ा राजस्थान में गया। तो अब हम क्या करें जब वो पकड़ा गया, उस, उसके बाद का प्रोसीजर क्या है? 83 में बोला गया दी एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, डीएसपी और commissioner of police if person arrested appears to be the person intended, यानी कि ये वो उस, उस वाली कंडीशन की बात करता है जब court पुलिस ऑफिसर्स को समन्स वारंट ना देकर किनको देती है? एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, डीएसपी या कमिश्नर को। ठीक, अगर इन तीनों व्यक्तियों को आप वारंट दे रहे हो और व्यक्ति अरेस्ट हो गया तो उस कंडीशन में हमारा क्लॉज वन लगेगा। और क्लॉज वन बात करता है कि अगर इन तीनों मजिस्ट्रेट को लगता है कि ये जो व्यक्ति अरेस्ट किया है ये वही व्यक्ति है जिसके अगेंस्ट वारंट इशू हुआ था, तो वो क्या कहेंगे? वो कहेंगे कि इस व्यक्ति को आप कस्टडी में ले जाओ उस court के सामने जिस court ने समन्स इशू किया है। ठीक, हम अरेस्ट करेंगे और इन तीनों में से किसी एक के पास ले जाएंगे और वो कहेंगे कि हाँ अगर ये व्यक्ति वही है तो आप उसी court में ले जाइए जिस court ने अरेस्ट वारंट इशू किए हैं। Provided that if offence is bailable, अब यहाँ पे प्रोवाइडेड की बात की गई, यानी कि अभी तो हम बोल रहे थे कि court में ले जाओ आप कस्टडी, मतलब उसे गिरफ्तार करके आप ले जाओ, कब नहीं ले जा सकते क्योंकि प्रोवाइडेड की बात आ गई, यानी कि आप कब नहीं ले जा सकते हो। एक मिनट, प्रोवाइडेड बोलता है अगर आपका जो ऑफेंस आपने किया है वो बेलेबल है, यानी कि आपको उस ऑफेंस में बेल मिल सकती है, ठीक, और एक्यूज्ड यानी जिस पर्सन को अरेस्ट किया है वो रेडी है, वो चाहता है कि हाँ मैं बेल दे दूं, तो उस कंडीशन में मजिस्ट्रेट, डीएसपी और कमिश्नर ऑफ पुलिस, ठीक, वो क्या करेंगे, वो उस पर्सन का बेल बॉन्ड ले लेंगे और उसको छोड़ देंगे। ठीक, प्रोवाइडेड फर्दर इसमें लिखा है provided further that if offence is non bailable, but अगर ऑफेंस जो आपने किया है वो नॉन बेलेबल है, उसमें आपको बेल नहीं मिल सकती। बेल वाले में तो सिंपल था, बेल बॉन्ड ले लेंगे और उसको छोड़ देंगे, बट अगर आपने कोई नॉन बेलेबल ऑफेंस किया है और दूसरे जुरिस्डिक्शन में चले गए हो और पुलिस ने आपको पकड़ लिया है, उस कंडीशन में जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट होंगे सीजेएम या फिर जो सेशन जज होंगे, अब इन दोनों की ड्यूटी क्या है, वो जो हमने पहले पढ़ा था ना कि court एक रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स ही भेजेंगी, तो अब यहाँ पे काम आएगा। सीजेएम और सेशन जज उन रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स को देखेंगे, उन आ, उन डॉक्यूमेंट्स को देखने के बाद अगर लगता है इन दोनों मजिस्ट्रेट्स को, इन दोनों जजेस को कि हाँ इसको बेल दे देनी चाहिए, तो ये उस व्यक्ति को बेल दे देंगे। ठीक, यहाँ पे ये लिखा है release such person on bail, चाहे ऑफेंस नॉन बेलेबल हो। कंडीशन क्या है, वो जो डॉक्यूमेंट्स रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स भेजे गए हैं वो पढ़ने के बाद अगर लगता है कि हाँ ये इसको बेल दे सकते हैं, तो उसको हम बेल पर रिलीज कर देंगे। Nothing in this section shall be deemed to prevent a police officer from taking security under section 73. 73 में मैंने बताया था बेलेबल वारंट होता है कि अगर पुलिस मजिस्ट्रेट जिसने वो वारंट इशू किया है, अगर वो ये चाहते हैं कि हाँ व्यक्ति को हम अरेस्ट ना करके उससे एक ना बेल बॉन्ड ले लें कि हाँ वो इस समय court में उपस्थित होगा, तो यहाँ पे भी वही लिखा है कि ये जो सेक्शन है ये मना नहीं करता। अगर मजिस्ट्रेट को लगता है कि 73 में वो हम उससे बेल ले सकते, बॉन्ड ले सकते हैं, तो ये कंडीशन में भी बॉन्ड वारंट में एग्जीक्यूट किया जा सकता है। ठीक, आज की क्लास हम यहीं तक पढ़ते हैं, कल मुलाकात करते हैं हम प्रोक्लेमेशन और अटैचमेंट से। Thank you.